Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में आपको कोई भी Coconut craft बनाना हो तो उसके लिए Coconut कैसे कट करते हैं वो हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। तो आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। पहले तो हम इस तरह से Coconut के जो सारे मतलब रेशे होते हैं वो सारे के सारे निकाल देंगे इस तरह से कि इसकी आंखें हमको दिखे। देखिए मैंने सारे रेशे निकाल दिए हैं इस तरह से, और अभी इसकी आंखें भी दिख रही है। और जो Coconut का पानी अंदर होता है वो हम ये आई जो आंखें हैं उससे ही निकालेंगे। देखिए इस तरह से यहाँ से एकदम इजीली कट हो जाएगा। देखो इस तरह से हो गया कट। और अब इसमें से हम Coconut वाटर निकाल लेंगे। हमें Coconut craft बनाने के लिए जो Coconut का जो शेप होता है वो अच्छे से चाहिए होता है। अगर हमको हम मतलब Coconut को ऐसे ही पत्थर पे तोड़ के ऐसे निकालेंगे तो वो उतना अच्छा हमको मिलेगा नहीं। तो Coconut को कैसे कट कर, करना चाहिए हमें क्राफ्ट बनाने के लिए, तो इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। हमें बहुत इजी है। तो इस तरह से हम जब पानी निकाल लेंगे फिर हमें उसको कट करना है। कट करने के लिए हमें जैसे कट करना है जहाँ से वहीं पर इस तरह से ये तनी से हम कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा और आपको थोड़ा ध्यान भी रखना पड़ेगा कि आपके हाथ में लग न जाए और ये जो धारदार होता है तो कहीं फिसल न जाए, इसलिए दूसरे हाथ से आप Coconut को अच्छे से पकड़े। और फिर ये जो औज़ार है ये कहीं भी मतलब हार्डवेयर की शॉप हो जहाँ पर कलर्स मिलते हो, सीमेंट मिलती हो, ऐसा शॉप हो तो वहाँ पर मिल जाएगा। तो इस तरह से आप इसको कट कर सकते हो।
अभी हम कट करने के लिए सबसे पहले ना मतलब इसमें थोड़ा टाइम लगता है, हम चारों तरफ इस तरह से निशान बना लेते हैं, फिर इससे ही कट कर, कर करना होगा। देखो इस तरह से धीरे धीरे हो जाएगा, टाइम लगेगा, लेकिन ये जो Coconut है वो एकदम मतलब अच्छे से कट होगा, जिसका आप कोई कुछ क्राफ्ट बनाने में अच्छा सा यूज़ कर सको। तो इसीलिए हम इस तरह से कट करते हैं। अगर हम किसी पत्थर पर पटक के हम अगर Coconut तोड़े तो उसमें क्रैक आ जाती है, तो हम उसका अच्छे से यूज़ नहीं कर पाते। और जो क्राफ्ट बनाते हैं तो उसमें इतना अच्छा नहीं लगता अगर क्रैक वाला मतलब Coconut हो तो। इसको इस इसके लिए आपको ऐसे ही कट करना चाहिए Coconut. देखिए अभी थोड़ा सा ही बाकी है, अभी हमारा Coconut कट हो जाएगा। बस अब थोड़ा सा ही बाकी है और ये कट होने ही वाला है। तो ये अभी कट हो गया है, तो आप देख सकते हो कि कितने अच्छे से ये दोनों ही कट हो गए हैं। अभी हम इसमें जो अंदर जो Coconut है, मलाई है, उसको हम कैसे निकालते हैं वो भी आप ध्यान से देखना। हम बहुत मतलब इजी वे से ये निकालना आपको सिखाएंगे। ये तो छोटा वाला है वो तो इजी निकल जाता है, लेकिन ये जो है इसमें थोड़ा एक ट्रिक है कि सबसे पहले आप जो ये Coconut है उस पर लाइन कर बना लो चप्पू से, मतलब ऐसे सीधी लाइन बना के कट कर लो इस तरह से पूरे Coconut में चारों तरफ। और फिर धीरे धीरे साइड में मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन बनानी है। तो पहले हमने सीधी बनाई थी, अब क्रॉस में बनाएंगे और धीरे धीरे इस तरह से हम Coconut निकालते जाएंगे। देखो इतना इजीली निकल जाएगा, छोटे छोटे टुकड़े होकर ये निकल जाएगा। देखो इस तरह से। तो पूरे Coconut को मैं धीरे धीरे ऐसे ही निकालूंगी। इससे ना ही आपके Coconut जो शेल है उसमें क्रैक भी नहीं आएगी और इजीली निकल जाएगा। तो आप इसका यूज़ अच्छे से कर पाओगे। और हम जो आमतौर पर हम क्या करते हैं कि अगर नहीं निकलता तो हम और पटकते हैं, तो उससे Coconut shell में क्रैक हो जाता है, तो हम उसका क्राफ्ट में यूज़ नहीं कर पाते। तो हमें कोई भी Coconut craft बनाना हो तो हम ऐसे ही नारियल निकालेंगे। ये बहुत इजी ट्रिक है, आप ज़रूर ट्राई करना एक बार घर पे। और थोड़ा अंदर जब जाता है ये Coconut अंदर थोड़ा सा ही रहता है तब थोड़ा मुश्किल होता है, देखो इतना। लेकिन इसका भी एक ट्रिक है कि आप इस तरह से कट मारते रहोगे ना तो वो ऑटोमेटिक ही सब निकल जाएगा। देखो हाँ, थोड़ा कट मतलब उसके टुकड़े छोटे हो गए, जो पहले हुए थे इससे काफ़ी छोटे छोटे टुकड़े हो गए, लेकिन ये इतना इजीली निकल जाएगा। देखना अभी मैं कट ही कर रही हूँ, बस कट ऐसे कट मारने से सारे के सारे मतलब Coconut जो अंदर होगा हमारा हाथ नहीं पहुंच पाता तो वो भी निकल जाएगा इतना इजीली। अभी बस थोड़ा सा ही रह रहा, रहा है, तो आप देखो इस तरह से हमने कट ही कट ही किया है। देखो ऑटोमेटिक सब निकल रहे हैं। देखो तो ये देखो हो गया। देखो इतने छोटे छोटे टुकड़े हो गए हैं और ये हमारा Coconut जो शेल है वो एकदम रेडी है अभी क्राफ्ट बनाने के लिए। देखो एकदम साफ और बिना क्रैक के हमने नारियल भी निकाल लिया। तो बस यही एक ट्रिक है जो मैं आपको बताना चाहती थी। अगर आपको Coconut craft बनाना हो तो आप ऐसे ही Coconut कट करना, तो उसका शेल है वो आप क्राफ्ट में यूज़ कर सकते हैं। और ये जो Coconut है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं कहीं भी और खा सकते हैं। ये एकदम।